नमस्कार सबी बाईयों को राम राम तो आज नायब सिंग जी एक एचफ गाय सेल के लिए अवेलबल करवा रहे हैं जो इन्होंने बताया कि फर्स्ट लेक्टेशन में हैं और दूद के दांत यानि की खीरी है फर्स्ट लेक्टेशन है और इसका जो मदर मिलक रिकोर्ड था वो 25 लिटर प्लस का था जी ये पहली बार 25 लिटर तक दूद दे सकते हैं बहुत ही सुन्दर H.F.Reed की गाए है तो कोई भी बाई लेने के चुको तो नायब सिंग जी के जो निचे नंबर दिये जा रहे हैं इनसे आप संपर्क कर सकते हैं और अधिक जानकरी ले सकते हैं तो सभी बाईयों को राम राम मैं आपका बाईय आप सभी बाईयों का आपके अपने यूटूब चैनल पर स्वागत करता हूं वेलकम तो अज जो भी बाईय चैनल पर पहली बार है वो सबसे पहले आपके अपने चैनल को सस्क्राइब जरूर से कर ले और पास में दिएगे गैंटी के निशान को जरूर से दबालें जी जिससे की हर नहीं आने वाड़ी वीडियो अब तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप इंजोए कर सके तो फर्स्ट लेक्टेशन में बहुती बड़ी हाइट के साथ और इसकी जो एज है वो तीन साल से कम कम की है क्योंकि जो दूद के दाथ होते हैं वो दो से डाई साल की होते हैं तो बहुत अच्छी एच्चफ ब्रीड की गाए जो कि हमारे बहुत से गुजराश से बाई हैं महराश्ट से बाई हैं उन्होंने वाटसप पे भी कई बार मेसेज किये हैं भी हमें किसी एच्चफ जो सेलर हैं उनके भी आपको एक कॉंटेक्ट नंबर दीजिए तो आज हमें एक नायब सिंग्जी हैं जो सेल के लिए अवेलेबल करवाते हैं और हर जगले ट्रांस्पोर्ट की फैसिलिटी भी अवेलेबल करवाते हैं इसके दात आप देख सकते हैं बशडी के दूद के दात हैं बहुत ही सुन्दर पूरी डिटेल आपको वीडियो के मादेम से बताई जा रही है तो ये केसरी सिंग पूरुक के अंदर सेल के लिए अवेलेबल है कोई बाई इन से संपर्क कर सकते हैं नीचे नमबर दिये जा रहे हैं 100% गारिंटी के साथ होम डिलिवरी प्रोवाइड करवाते हैं तो आप इन से संपर्क कर और अधिक जानकर ही ले सकते हैं और इनके अलावा भी और भी HF एं जर्सी में गाये चाहिए मिक्स ब्रीड में चाहिए तो इन से आप संपर्क कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा HF ब्रीड का ये अनिमल है देख सकते हैं बहुत ही अत्यान सुन्दर ये लगबग आठ से दस दिन में बच्चा दे सकती है और जिसके अडर ग्रोथ करने की जो कैपिसिटी अभी तक बहुर भी बड़ा अडर ग्रोथ करेगी और फर्स्ट लेक्टरेशन में 25 लिटर तक दूद देने के इसके अनुमाल लगाया जा रहा है जैसा कि नायव सिख जी ने बताया है 25 लिटर तक ये दूद दे सकती है इसका जो प्राइज रखा गया है इन्होंने 70,000 डिमांड किये है तो कोई भी बाई इनसे और अधिक जानकरी ले सकते दन्यवाद, राम राम, सलाम